नमस्कार, ग्रामर क्लास नंबर 32 टॉपिक हमारा चल रहा है <clears throat> Passive voice. Passive voice में सेंटेंस का फॉर्मेशन किस तरह से होता है इस पर हम बात कर रहे हैं। ऑब्जेक्ट सबसे आगे होता है, थर्ड फॉर्म सबसे <clears throat> पीछे लगाया जाता है, बीच में टाइम और एक्शन को रिप्रेजेंट, एक्शन मतलब स्टेट ऑफ एन एक्शन को रिप्रेजेंट करने वाले वर्ड्स होते हैं, और सबसे आखिरी में बाय अगर कंपलसरीली बताना हो कि किसने ये काम किया है तो बाय लगाया जाता है। यस, चलो आज हम ये देख लेते हैं कि इसमें सेंटेंस कैसे फ्रेम होता है, ये हमने देख लिया। आज हम देखेंगे क्वेश्चन कैसे बनता है। अगर हमें Passive Voice वाले सेंटेंस का क्वेश्चन फ्रेम करना हो तो Passive Voice में क्वेश्चंस किस तरह से बनते हैं, किस तरह बनाए जाते हैं, इस पे बात करते हैं। अब क्वेश्चंस जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं, इस बात को समझ लीजिए जरा। जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं English में वो दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं। फर्स्ट वो जो हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं, is, am, are, do, does, has, have, had, will, इनसे जो क्वेश्चन बनता है उसको हेल्पिंग वर्ब वाला क्वेश्चन कहते हैं। और जो क्वेश्चंस डब्ल्यू एच वर्ड से बनते हैं, जैसे what, when, where, which, how, whom, why, है ना, उसको हम डब्ल्यू एच वर्ड वाला क्वेश्चन कहते हैं। अब जो हेल्पिंग वर्ब वाले क्वेश्चंस हैं उसको निम्न भागों में विभाजित किया गया है, बांटा गया है। देखो सबसे पहले देखते हैं डू और डज से प्रारंभ होने वाले क्वेश्चंस। तो अगर क्वेश्चन do does से बना हो तो उसका Passive Voice कैसे बनेगा, उस क्वेश्चन को हम Passive Voice में किस तरह से ले जाएँगे। जैसे एक्टिव यहां लिखा है डज ही टीच English. अब जब इसका पैसिव बनेगा तो यहां इज लिखा आ जाएगा, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर यहां तो डज लिखा था, डज कहां गया। अरे भाई Passive Voice में डज तो होता ही नहीं है। नहीं आपको आता हो तो इस सेंटेंस को पहले सिंपल मान के चलो, जैसे ही टीचेस English, है ना, टीचेस हो जाएगा अगर डज हट जाएगा तो। तो उसका जब हम पैसिव बनाने जाएँगे तो बनेगा इंग, यहां मैं इधर दिखा देता हूं, देखो एक सेकेंड, है ना, इसको अपन हम्म देखो ही टीचेस English, ये एक सेंटेंस। इसका पैसिव बनाने जाएँगे तो English को आगे लिखना होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट है, इज इसमें हम लगाएँगे टाइम और एक्शन के लिए, English इज, टीच का थर्ड फॉर्म टॉट, बाय लिखना है लिखिए, नहीं लिखना है मत लिखिए। अब अगर इस, इस वाले सेंटेंस का क्वेश्चन बनाना पड़े तो क्या करना पड़ेगा, इज को हमें आगे लाना पड़ेगा। Is English taught by him, और ये क्वेश्चन मार्क आ गया। ठीक, तो यहां हमारा जो क्वेश्चन था वो था डज ही टीच English, ये क्वेश्चन था। इसको पहले हमने सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करके देखा। ये ट्रिक बताई जा रही है कि कैसे इस वाले सेंटेंस से ये वाला सेंटेंस आ गया। उसको हमने सिंपल में लिया, फिर उसका पैसिव फॉर्म किया, और जब Passive Voice बनाया तो उसमें फिर हमने उसको क्वेश्चन बना दिया, तो इज ये जो है बाहर आ गया। इसलिए यहां क्या हुआ है इस वाले मामले में देखो, is English taught by him, यही था। Good. Do you read novels, जैसे क्वेश्चन do से शुरू हो रहा है मतलब वो प्रेजेंट सिंपल का क्वेश्चन है। जब इसको हम Passive Voice में ले जाएंगे तो हमारा सेंटेंस कैसे बनेगा इसको देखो। एक और आपको बना के दिखा रहा हूं, देखिए, do you read novels, है ना, ये क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन बना हुआ है। Yes, you read novels, novels are read by you. Are novels, <clears throat> एक minute, novels read by you, इससे हम ये क्वेश्चन लेके आए। अब आपको लगता है सर यहां तो डू लिखा था, आर कहां से आया, तो Passive Voice के फॉर्मेशन में आर आगे आ जाएगा। देखो, are novels read by you, do they write an essay, do they write an essay, क्या वो एक एसे लिखते हैं? तो अब यहां हो गया एसे चूंकि सिंगुलर था तो is an essay written by them. हम कौन से क्वेश्चंस देख रहे हैं जो इज एम आर से फ्रेम हुए हैं, सॉरी do does से फ्रेम हुए हैं और Passive Voice में इज एम आर से फ्रेम होंगे, वो वाले क्वेश्चंस की बात है। अब आगे बढ़ते हैं। डिड से अगर क्वेश्चन अगर शुरू हुआ होगा मतलब वो कौन सा क्वेश्चन होगा, पास्ट सिंपल का क्वेश्चन होगा। और Passive Voice के फॉर्मेशन में पास्ट सिंपल में वॉज और वर आता है। तो जब इसका सेंटेंस बनेगा क्वेश्चन वाला, देखो did he write a letter, तो ये हो जाएगा was a letter, a letter written by him.
Did she help you? तो यू था इसलिए हो गया were you helped by her. Did he call you? Were you called by him? तो डिड वाला जो क्वेश्चन होता है उसको जब हम पैसिव में ले जाते हैं तो वॉज या वर से क्वेश्चन फ्रेम होता है, है ना, क्योंकि वो प्रेजेंट सॉरी पास्ट सिंपल का क्वेश्चन होता है। यस, चलो और आगे चलते हैं। अब अगर इज एम आर वाला सेंटेंस मतलब क्वेश्चन बना हो, मतलब वो कौन सा होगा? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस होगा। जब इसको हम Passive Voice में ले जाएंगे तो इस तरह का ही सेंटेंस फ्रेम होगा। Is he writing a letter? अब चूंकि लेटर यहां पर सिंगुलर है तो is a letter being written by him. ये देखो ये पैसिव फॉर्मेशन है, इज आगे लिखा हुआ है, फिर ये अ लेटर यहां पर ऑब्जेक्ट है, बीइंग लिखना पड़ा कॉन्टिन्यूटी के लिए, वर्ब का थर्ड फॉर्म रिटन और पीछे by him. Are they singing a song? तो is a song being sung? चूंकि यहां पर अ सॉन्ग था मतलब सिंगुलर था, इसलिए हमें यहां इज लगाना पड़ा। तो is a song being sung by them. Are you watching a movie? अब चूंकि मूवी अगेन यहां पर सिंगुलर है तो is a movie being watched by you. ये इज एम आर से बनने वाले क्वेश्चंस थे। और थोड़ा आगे चलते हैं। अब अगर वॉज वर से क्वेश्चंस बन रहे हो तो Passive Voice में भी वॉज वर ही होगा। कैसे? Was she cooking food? Was food being cooked? Were they playing chess? Was the chess being played by them? Was he washing the clothes? Was he washing the clothes? Were the clothes being washed? Were you serving your parents? अब your parents चूंकि प्लूरल है तो were your parents being served by you? ऐसे ही हैज है वाला क्वेश्चन हो जाएगा और हैड, तो has he written a letter? Has a book been, sorry book, has he written a book? तो has a book been <coughs> written? ये Passive Voice फॉर्मेशन है, क्वेश्चन वर्ड आगे लगा हुआ है, हैज हेल्पिंग वर्ब, फिर a book been written. Have they played the match? है, अब चूंकि मैच सिंगुलर था इसलिए has the match been played, या had she sent a mail, had a mail been sent by her.
अब थोड़ा समझ में आ रहा है क्या? हाँ, अब आ रहा होगा आपको। क्या आ रहा होगा कि कैसे Passive Voice में क्वेश्चंस हम फ्रेम करते हैं। अब आ गया डब्ल्यू एच से अगर क्वेश्चंस बने हों, like what, when, where, why etcetera, इनसे अगर क्वेश्चन फ्रेम हुआ हो तो इसका आंसर हमेशा क्या होगा? यस नो में नहीं दिया जा सकेगा। जो क्वेश्चंस हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं उसका आंसर तो यस नो में हो सकता है, लेकिन इसका नहीं हो सकता है। Why have you broken the mirror, इस वाक्य में से डब्ल्यू एच वर्ड हटाने पर जो शेष वाक्य रहता है, have you broken the mirror, ये देखो ये क्या बचा, have you broken the mirror. इस वाक्य का पैसिव बनाना हमें, इसका तो हम बनाना सीख लिया हमने ना कि have you broken the mirror, यह एक यस नो वाला मतलब हेल्पिंग वर्ब वाला सेंटेंस है। यस, इसका पैसिव बनेगा has the mirror been broken by you. पहले हमने डब्ल्यू एच वर्ड हटाया, फिर जो सेंटेंस बचा था उसका Passive Voice बनाया और फिर उसमें वापस से हमने डब्ल्यू एच वर्ड लगा दिया। कैसे? अब देखो अब क्या होगा, इस तरह के वाक्यों में बाय हुम, मतलब अगर हु से कोई सेंटेंस फ्रेम हो रहा है, कोई क्वेश्चन बन रहा है, तो उसको हम कहेंगे बाय हुम का प्रयोग सामान्यतः वाक्य के आरंभ में, जैसे देखो हु सॉल्व द प्रॉब्लम, तो पहले हु को तो यहीं लिखे रहने दो, सॉल्व द प्रॉब्लम का बनेगा वॉज द प्रॉब्लम सॉल्व, और आगे लगा दो बाय हुम, हु का क्या हो जाता है by whom. Who can break this stick, can this stick be broken, और आगे लगा दो by whom. Who wrote the letter, was the, हाँ let means Ramayana, who wrote the Ramayana, whom, by whom was the Ramayana written, मतलब हमने बाय हु यहां लगा दिया, हु को हम किसमें रिप्लेस कर देते हैं, बाय हुम में, ये भी आप समझ रहे हैं। Why have you broken the mirror, अब देखो have you broken the mirror में मिरर सिंगुलर था इसलिए आ गया has the mirror been broken, और ये वाई हमने एज इट इज नीचे कॉपी कर दिया। When will you return my pen, so when <coughs> sorry will my pen be return, फिर आगे लगा दिया व्हेन जैसा का तैसा। Where did he put the keys, where the keys were put, है ना, तो यहां वेयर लगा दिया। Why does he kick the ball, is the ball kicked, why is the ball kicked by him और समथिंग। तो ये Passive Voice के फॉर्मेशन है क्वेश्चंस वाले। इस क्लास में हमने सीखा है कि Passive Voice का क्वेश्चन का फॉर्मेशन किस तरह से होता है। अगर is am are helping verb मतलब हेल्पिंग वर्ब से बनने वाले क्वेश्चंस हो तो Passive Voice में क्वेश्चन कैसे बनता है, अगर डब्ल्यू एच वर्ड वाले क्वेश्चंस हो तो Passive Voice में क्वेश्चन कैसे बनता है।
ठीक, यहाँ तक आपको Passive Voice के क्वेश्चन सीखना, बनाना आ गया है। आगे सीखने के लिए आगे आने वाली क्लासेस अटेंड कीजिए। Thank you.